बड़ी खबर मिल रही है, चंद्रयान तीन मिशन पर इसरो ने एक नया ट्वीट किया है और कहा है कि तय समय पर ही चंद्रयान की लैंडिंग होगी।
और साथ ही ये जानकारी भी दी कि सिस्टम की नियमित जांच चल रही है। कल लैंडिंग का सीधा प्रसारण पांच बजकर बीस मिनट से शुरू होगा। L P D C से चांद की तस्वीरें भी आई हैं।
L P D C से चांद की नई तस्वीरें आने का मतलब यह है कि कैमरा ठीक काम कर रहा है। चंद्रयान तीन की स्थिति अभी अच्छी है और लगातार इसकी मॉनिटरिंग की जा रही है। और यह भी जानकारी दी गई है इसरो की तरफ से कि जो तय समय है उसी के अनुसार शाम को छह बजकर चार मिनट पर कल लैंडिंग शुरू की जाएगी। और साथ ही आपको यह भी हम बता दें कि यह भी इसरो की तरफ से जानकारी दी गई है कि शाम को पांच बजकर बीस मिनट से उसका लाइव प्रसारण भी किया जाएगा कि किस तरह से चंद्रयान तीन चांद पर उतर रहा है।
हालांकि चांद की सफ, चांद पर सफल लैंडिंग के लिए प्लान बी भी तैयार किया गया है, लेकिन अगर कल सब कुछ सही रहा, क्योंकि सेफ लैंडिंग के लिए एक सेफ स्पॉट भी ढूंढना होगा, उसकी भी तलाशी करनी होगी और उसी के बाद उसे लैंड कराया जाएगा। हालांकि सब कुछ अगर सही रहता है, प्लान के मुताबिक चलता है, तो कल इसकी लैंडिंग होगी। L P D C से चांद की तस्वीरें भी आई हैं जिसे इसरो ने साझा किया है। कल लैंडिंग का सीधा प्रसारण पांच बजकर बीस मिनट से होगा।
So when uh, errors are corrected, to our knowledge, to the to the best of our knowledge, we corrected all the errors, whatever we have seen. So definitely this will lead to success.
Sir, you also had uh, some kind of a talks with Russia also, but their lander could not make that landing this time. It was crashed. What do you think uh, become the reason for that, uh, that incident, sir?
So I also read through that the news uh, items only about the, the crashing of the, the Russian lander. Apart from that, I don't have any other technology, technical details. This one. So probably that is, uh, we. I am not aware of that further technical details. Whatever available, available in the public domain only, I also learned.
Sir, keeping control on the lander and keeping control on the Vikram uh, three this time will be a biggest challenge. Is ISRO uh, handling it uh, every second and moment, sir?
Yes, yes, we are uh, that, uh, continuously monitoring and calibrating the system, and uh, the system's health are uh, perfectly normal. And uh, I, this time I don't have any, we don't have any problem. That's what I feel so. This one.
Some pictures which came, sir, which is actually increasing the enthusiasm of Indians. Some pictures which Vikram lander sent us. Now we are reaching very close That closeness will be uh, possible this time to make uh, that we can take.
किस तरीके से चंद्रमा की सतह है, ये मॉडल बताता है कि इस तरीके के गड्ढे चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव के ऊपर कई जगहों पर हैं और इस तरीके के गड्ढों में ये जो सफ़ेद निशान आपको दिख रहे हैं, कुछ इसी तरीके से ये छाया का वो इलाका है जिसके अंदर पानी हो सकता है। ये पानी वहाँ पर पहुँचा तब जबकि धरती से अलग होकर धरती के टुकड़े की तरह टूट कर जब चंद्रमा अलग हुआ था तब उस समय की स्थितियाँ क्या थीं। इसके साथ साथ चंद्रमा को अंतरिक्ष का या ख़ास तौर पर अगर धरती के इर्द गिर्द सौरमंडल का कहा जाए तो उसको एक रिकॉर्ड कीपर कहा जाता है। तो ये रिकॉर्ड कीपर ने क्या क्या रिकॉर्ड वहां दर्ज किए हैं, ये तमाम जो सेंसर्स हैं इसके ऊपर लगे हुए वो पता लगाएंगे। और सेंसर्स सेंसर्स की भी आपको जानकारी दे दें कि सेंसर्स कौन कौन से लगे हुए हैं। दरअसल देखिए, चंद्र चंद्रयान तीन जब लैंड करेगा, यानी ये जो विक्रम लैंडर लैंड कर जाएगा, लैंड करने के बाद इसका रोवर बाहर निकलेगा, करीब दो से तीन घंटे का वक्त होगा जब ये बाहर निकलेगा, क्योंकि धूल के सेटल हो जाने के बाद ही इसको लैंडिंग के लिए आगे बढ़ाया जाएगा। और उसके बाद इसके अंदर इस तरीके के ये तमाम सेंसर्स लगे होंगे, यानी ये जो सेंसर है जिसे कि रंभा लैंगमुर प्रोब कहा जाता है, ये प्लाज्मा एनवायरनमेंट कैसा है चंद्रमा का उसका पता लगाएगा। इसके अलावा चंद्र सरफेस थर्मोफिजिकल एक्सपेरिमेंट जो चेस्ट है, ये भी एक सेंसर है खास किस्म का जो कि थर्मल कंडक्टिविटी इसका टेस्ट लगाएगा। इसके अलावा जो instrument for lunar seismic activity I ILSA है, ये भी खास किस्म का सेंसर है क्योंकि चंद्रमा के ऊपर भी क्वेक्स आते हैं, यानी उस पर भी भूकंप आते हैं और उनकी जांच करने के लिए ये सेंसर इसके ऊपर लगाया गया है। इसके अलावा alpha particle x ray spectrometer है, चंद्रमा पर कौन कौन से खनिज हैं, कौन कौन से रसायन हैं, वहां पर क्या क्या कंपोजिशन है, इसका पता लगाने के लिए ये खास सेंसर इस रोवर के ऊपर लगाया गया है।
और हमारे सहयोगी प्रणय उपाध्याय हमारे साथ जुड़ गए हैं, सीधा उनका रुख करेंगे। प्रणय, चंद्रयान तीन को लेकर ISRO ने जानकारी दी है और ये भी कहा है कि बहुत मुमकिन है कि कल ही सफल लैंडिंग हो जाए। क्या उम्मीद लगाई जाए, क्योंकि सभी की निगाहें टिकी हुई हैं, हर कोई बेहद उत्साहित है।
बिल्कुल राम और मलिका, आप दोनों के साथ साथ हमारे साथ साथ देश दुनिया के तमाम लोगों की नजरें अगर किसी एक जगह पर इस समय टिकी हुई हैं जहां से आने वाली खबरों में, तो वो मेरे पीछे की ये इमारत है जो कि ISRO का telemetry tracking and command network centre है। यही वो जगह है जहां से चंद्रयान तीन की जो लैंडिंग है उसको मॉनिटर किया जाएगा। विक्रम लैंडर जब लैंड करेगा तो यहीं से जो ऑटोमेटेड लैंडिंग सीक्वेंस है जब इनिशिएट किया जाएगा और उसके बाद इसको ट्रैक किया जाएगा। मैं आपको वो छतरियां भी दिखाऊंगा जिनसे वो पूरी नेटवर्किंग की जो प्रोसेस है, जो ट्रैकिंग की जो प्रोसेस है वो होती है। लेकिन करीब शाम को पाँच बजकर पैंतालीस मिनट का वो वक्त होगा जबकि ऑटोमेटेड लैंडिंग सीक्वेंस जो है, यानी इस लैंडर के अंदर जो मशीन्स हैं उनको एक्टिवेट किया जाएगा, जो लैंडिंग सीक्वेंस है किस तरीके से ये नीचे उतरेगा, ये लैंड किया जाएगा। और ये देखिए, ये जो छतरियां हैं जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं, ये वो छतरियां हैं जिनसे इस तरीके की ट्रैकिंग की जाती है। Telemetry tracking and command network centre है। और केवल यही नहीं, इसके अलावा यहाँ से बायालू एक थोड़ी सी दूर की पे जगह है, वहां पर भी इंडिया का डीप सी डीप स्पेस नेटवर्क सेंटर है वहां इस तरीके की ट्रैकिंग होगी और इसके अलावा जो देश और दुनिया में अलग अलग जो नेटवर्किंग सेंटर्स हैं वहां पर इसकी ट्रैकिंग की जाएगी। पांच बजकर पैंतालीस मिनट का वक्त होगा जबकि ये ऑटोमेटेड लैंडिंग सीक्वेंस इनिशिएट किया जाएगा और उसके बाद छह बजकर चार मिनट का वो वक्त होगा, यानी चरणबद्ध तरीके से इसे नीचे उतारा जाएगा। एक एक कर इसके जो फेजेस हैं वो पूरे होंगे। आप अंदाजा लगाइए उस कठिनाई का, उस चुनौती का कि धरती से करीब तीन लाख चौरासी हजार किलोमीटर की दूरी हो, ऐसे में किसी भी इंस्ट्रूमेंट को कंट्रोल करना बेहद बड़ी चुनौती है, मुश्किल काम है। और ऐसे में इसके जो कई फेजेस हैं उनके आधार पर इसे उतारा जाएगा। यानी सबसे पहले इसकी दो वेलोसिटी है, एक हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी है और एक एक जो है इसकी वर्टिकल वेलोसिटी है, तो इन दोनों को कम किया जाएगा राम, और उसके बाद धीरे धीरे इसे नीचे उतारा जाएगा।
जी
तो इसको करीब करीब जो है एक हजार किलोमीटर एक हजार मीटर प्रति घंटा की रफ्तार से लाकर नीचे लाना है और उसके बाद जब ये दस मीटर की ऊंचाई पर बचेगा चंद्रमा की सतह से।
हम्म बिल्कुल, चुनौतियां बहुत हैं लेकिन उन चुनौतियों के लिए तैयार हैं। और पिछली बार भी बहुत थोड़ी सी चूक हो गई थी, वो ज्यादा बड़ी चूक नहीं थी लेकिन फिर भी नुकसान हुआ और इसके बाद ये चंद्रयान तीन अब अपने अंतिम पड़ाव पर है। बहुत बहुत शुक्रिया प्रणय आपका इस पूरे अपडेट के लिए।
Zee News.